सबको प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की, शालोम। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। फैमिली सीरीज के भाग चार में आपका स्वागत है। पिछले तीन भागों में हमने सीखा पुरुषों के बारे में, उनकी क्या जिम्मेवारियां हैं, उनको अपने परिवार को, घर को कैसे चलाना है, परमेश्वर ने कैसा कैसा जिम्मेवारी उनको सौंपा है। और हमने बाइबल में बहुत सारे उदाहरण देखे पुरुषों के जो एक अच्छा उदाहरण थे, और इसी प्रकार से हम देखते हैं उसके कारण आ, सिर्फ उन्होंने ही आशीष नहीं पाया, उनके परिवार ने ही आशीष नहीं पाया, लेकिन वो अपनी पीढ़ियों के लिए आशीष बन गए। याद रखें, हमारे आज के फैसले हमारे आने वाली पीढ़ियों को प्रभावित करेंगे, इसलिए आज आप सही चुन लें, आज आप सही फैसला ले लें। हम बाइबल में जाएंगे पहला पतरस उसके तीसरे अध्याय में। जैसे मैंने आपसे कहा था कि अगले भाग से मैं स्त्रियों के बारे में बात करूंगा और फिर इसके बाद हम एक दो भाग के बाद फिर हम बच्चों के बारे में बात करेंगे या माता पिता की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में बात करेंगे। सो, जब हम बाइबल में पढ़ते हैं पहला पतरस तीसरे अध्याय में यहाँ पर स्त्रियों के बारे में लिखा है, और मैं चाहता हूँ आप मेरे साथ जुड़ जाएं। जैसे हम पढ़ते हैं पहला पतरस तीसरा अध्याय पहली आयत, यहाँ लिखा है, हे पत्नियों तुम भी अपने पति के अधीन रहो, कि इसलिए कि यदि इनमें से कोई ऐसे हों जो वचन ना मानते हों तो भी तुम्हारे भय सहित पवित्र चाल चलन को देखकर बिना वचन के अपनी अपनी पत्नी के चाल चलन के द्वारा खींच जाएं। यानी कि हम बाइबल में पढ़ते हैं, यहां पर परमेश्वर के वचन में लिखा है, एक पत्नी अगर पति को रिस्पेक्ट दिखाती है, ऑनर दिखाती है, और उसका चाल चलन, उसका बोलचाल में परमेश्वर का भय दिखाई देता है, तो हम बाइबल में पढ़ते हैं चाहे वो पति विश्वास ना भी करता हो तो भी वो पत्नी की ओर खींच चलाएगा। पत्नी का स्वभाव, पत्नी का प्रेम, पत्नी का पत्नी की कोमलता, पत्नी की अधीनता, ये बहुत शक्तिशाली है। तो ये कमजोरी नहीं है। जैसे मैंने पिछले हफ्ते कहा, कई पुरुष सोचते हैं कि मर्द या पुरुषार्थ ये है कि जो झगड़ा करे, जिसको जल्दी गुस्सा आ जाता हो, लेकिन हमने वचन से सीखा कि नहीं, असली पुरुष कौन है और एक पुरुष का स्वभाव कैसा होना चाहिए। वैसे ही औरत की कोमलता, उसके शब्दों की मिठास, उसको अपने पति को आदर देना, ये उसकी कमजोरी नहीं है, ये एक शक्ति है। इससे आपका ही पारिवारिक जीवन, आपका ही शादीशुदा जीवन मजबूत हो जाएगा। तो यहां पर लिखा है, एक अविश्वासी पति पति जो परमेश्वर को नहीं जानता, जिसको परमेश्वर का वचन नहीं मालूम, एक पत्नी के स्वभाव के द्वारा उसकी ओर खींचा चला आता है। कितना शक्ति है पत्नी के स्वभाव में। याद रखें, यहां खूबसूरती के बारे में नहीं लिखा, क्योंकि आगे हम देखते हैं तीसरी आयत में लिखा है, तुम्हारा श्रृंगार दिखावटी ना हो, बाल गूंथने, सोने के गहने या बांती बांती के कपड़े पहनना। इसका अर्थ ये नहीं है कि परमेश्वर औरत को रंग बिरंगे कपड़े पहनने से रोकते हैं, क्योंकि बहुत सारे ये लोग सोचते हैं कि सफेद रंग ही पवित्र है। याद रखें, जब परमेश्वर ने रेनबो बनाया था, नूह के समय में एक रेनबो दिखाया था, आ, तो हम देखते हैं वो रंग बिरंगा था। सो ये सारे रंग आज इस संसार में जो हम देख पाते हैं ये परमेश्वर की खूबसूरती, उसकी महिमा को वर्णन करते हैं। तो रंग प्रॉब्लम नहीं है, एक औरत को अपने बाल को बांधना प्रॉब्लम नहीं है, आ, बाल गूंथना यानी बालों को बांधना। एक औरत को श्रृंगार करना प्रॉब्लम नहीं है, बाहरी श्रृंगार, क्योंकि हम देखते हैं सारा के बारे में बाइबल में लिखा है उसके पास सोना था, चांदी था, बहुत कुछ था। यहाँ पर श्रृंगार के बारे में लिखा बाइबल में हम पढ़ते हैं एस्तर के बारे में, जो कि ब्यूटी क्वीन थी, जिसको छह महीने से एक साल लगातार ब्यूटी पार्लर में रखा गया ताकि वो एक दिन राजा के सामने जा सके। और हम देखते हैं परमेश्वर ने कैसे एस्तर नाम की इस लड़की को इस्तेमाल किया और एक पूरी कौम बचा ली। तो प्रॉब्लम मेकअप भी नहीं है। प्रॉब्लम अगर ज्यादातर शादियों में है वो है औरत की कोमलता या उसके स्वभाव को लेकर, यानी कि एक असली आकर्षण, जो असली चीज जो एक पति को आकर्षित करेगी वो है औरत का स्वभाव। ये बहुत अहम है और बाइबल में सारा के बारे में भी इस आ, इसके इसमें लिखा हुआ है। तो यहां पर चौथी आयत में लिखे हैं, पढ़ते हैं, तुम्हारा छिपा हुआ गुप्त मनुष्यत्व नम्रता और मन की दीनता की अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहे। यानी कि अंदरूनी इंसान वो सजा रहना चाहिए, अविनाशी सजावट, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में इसका बड़ा मूल्य है। पांचवी आयत, पूर्व काल में, पुराने समय में स्त्रियां भी जो परमेश्वर पर आशा रखती थी, विश्वास रखती थी, अपने आप को इसी रीति से संवारती थी और अपने अपने पति के अधीन रहती थी, अपने पति के अधीन रहती थी, उनको रिस्पेक्ट देती थी, उनके शब्दों को आदर सम्मान देती थी। तो वचन में लिखा है इस प्रकार से एक औरत को अपने आप को आ, सजा के रखना है, उसके अंदर वो मसीह का स्वभाव, वो परमेश्वर का स्वभाव, वो मिठास, वो अधीनता, वो नम्रता, वो रिस्पेक्ट, वो केयर जो उसको अपने पति को दिखाना है। और अगर ऐसा करेगी, वचन में वायदा है परमेश्वर का, ये परमेश्वर का वायदा है कि औरत क्या, पति क्या है, औरत की ओर खींचा चला आएगा। छठी आयत में लिखा है, जैसे सारा अब्राहम की आज्ञा में रहती थी और उसे स्वामी कहती थी, लॉर्ड कहती थी, उसे प्रभु कहती थी या मालिक कहती थी। आ, सो वो रिस्पेक्ट देती थी, उसके शब्दों में रिस्पेक्ट थी। मैं ये नहीं कह रहा कि आज से पत्नी अपने पति पति को स्वामी कहना शुरू हो जाए, लेकिन यहां पर सवाल है रिस्पेक्ट का, आदर करने का, सम्मान करने का। और बाइबल में लिखा है सारा ऐसे ही अपने पति को रिस्पेक्ट करती थी। सो तुम भी यदि भलाई करो और किसी प्रकार के भय से भयभीत ना भयभीत ना हो तो उसकी बेटियां ठहरोगी। भलाई करो, वो करो जो सही है, जो परमेश्वर की नजरों में अच्छा है। अपने पति की रिस्पेक्ट करो, अगर वो अविश्वासी भी है, बाइबल में हम पढ़ते हैं वो खींचा चलाएगा। सारा बाइबल में एक बहुत बड़ा नमूना है औरतों के लिए, इसीलिए छठी आयत में आ, सारा का उदाहरण लिया गया है। बहुत सारी स्त्रियों के बारे में बताया गया है। पूर्व काल में कौन सी स्त्रियां थी? रूत थी, जिसके बारे में हम बात करेंगे। एस्तर थी, सबसे खूबसूरत लड़की, एक साल छह महीने से एक साल उसका श्रृंगार किया गया, राजा के सामने पेश की गई, महारानी बन गई, सबसे दुनिया की सबसे दूसरी शक्तिशाली जगह में वो थी। लेकिन हम देखते हैं कि ये स्त्रियों ने अपने आप को अंदर से सजाया हुआ था, वो रेवरेंस था, वो रिस्पेक्ट था, वो आदर था, उनके शब्दों में वो कोमलता थी। तो सारा एक बहुत बड़ा उदाहरण है। सो सारा ने सिर्फ अपने करेक्टर या अपने चरित्र के द्वारा ही अपने पति को आकर्षित नहीं किया, और परमेश्वर को वो इसीलिए नहीं भाई कि क्योंकि उसने करेक्टर दिखाया, लेकिन वो वुमेन ऑफ फेथ थी। परमेश्वर के वचन में हम जब पढ़ते हैं, हम बाइबल में आप स्टोरी जानते हो कैसे आ, सारा जब नब्बे साल की हो गई, अभी भी उसके कोई संतान नहीं थी, और वचन में लिखा है इब्रानियों ग्यारह के ग्यारह में लिखा है, विश्वास से सारा ने आप बूढ़ी होने पर भी गर्भ धारण करने की सामर्थ पाई, क्योंकि उसने प्रतिज्ञा करने वाले को सच्चा जाना था। तो हम बाइबल में पढ़ते हैं कि सारा ने सिर्फ परमेश्वर के स्वभाव ही नहीं दिखाया, सिर्फ अपने पति के प्रति रिस्पेक्ट ही नहीं दिखाया, दूसरी चीज जो हम पढ़ते हैं उसको परमेश्वर पर विश्वास भी था, और विश्वास के कारण उसने वो प्राप्त कर लिया जिसकी वो हकदार थी। कई बार होता है परमेश्वर की अगर किसी ब्लेसिंग को हमें आ, समय लगता है तो बहुत सारे लोग विश्वास गवा बैठते हैं, उनके मुंह से नकारात्मक बातें निकलना शुरू हो जाती है। लेकिन सारा नब्बे साल की उम्र में भी उसने परमेश्वर के वचन पर विश्वास किया कि परमेश्वर सामर्थी है जो मुर्दों को जिलाता है, वो मेरी गर्भ की मरी हुई दशा में भी परमेश्वर मेरे अंदर एक नई जान डाल देंगे। तो विश्वास से सारा ने आप बूढ़ी होने पर भी गर्भ धारण करने की सामर्थ पाई, क्योंकि उसने प्रतिज्ञा करने वाले को सच्चा जाना था, उसने परमेश्वर को सच्चा जाना था। वो जो प्रॉमिस मेकर है वो प्रॉमिस कीपर भी है। तो परमेश्वर से प्रॉमिस मेकर भी नहीं है ही नहीं है, लेकिन परमेश्वर प्रॉमिस कीपर भी है, और वो प्रॉमिस को फुलफिल भी आ, हमारे जीवन में करते हैं, तो वो प्रॉमिस फुलफिलर भी है। तो वो प्रॉमिस को फुलफिल भी करते हैं, मेकर भी है, कीपर भी है, और वो फुलफिलर भी है। तो परमेश्वर आपके जीवन में वायदों को पूरा करेंगे। तो एक स्त्री कैसी होनी चाहिए? सिर्फ इतना ही नहीं, उसका चरित्र परमेश्वर के वचन के अनुसार होना चाहिए, लेकिन बाइबल में हम पढ़ते हैं उसके अंदर विश्वास भी, उसके अंदर खासियत होनी चाहिए। इसीलिए सारा का नाम वहां आया, क्योंकि उसने विश्वास किया और विश्वास करने के द्वारा परमेश्वर की प्रतिज्ञा को प्राप्त किया। इसी प्रकार से मैं बहनों से कहना चाहता हूं, आपको परमेश्वर पर विश्वास करना होगा अपने बच्चों के लिए, अपने पति के लिए, अपने परिवार के लिए, उसके कामकाज के लिए, उस दर्शन के लिए जिसके लिए परमेश्वर ने आपको परिवार को बुलाया है। सो आपको परमेश्वर पर विश्वास करना होगा प्रोविजन के लिए कि परमेश्वर आपकी हर एक जरूरत पूरा करेंगे। तो यहां पर हम देखते हैं सारा ने विश्वास किया परमेश्वर पर और वो प्रतिज्ञा की हुई आशीष को अपने जीवन में प्राप्त किया। इतना ही नहीं, सारा ने सिर्फ वो चरित्र ही नहीं दिखाया, वो कोमलता ही नहीं दिखाई, इतना ही नहीं कि वो अपने पति को रिस्पेक्ट देती थी, जो कि असली श्रृंगार है। बाहर से कितना भी श्रृंगार कर ले, मैं नहीं कहता वो गलत है, लेकिन उसका कोई लाभ नहीं होगा, उसका सिर्फ शॉर्ट टर्म लाभ है, लॉन्ग टर्म लाभ नहीं है। यहां पर हम लॉन्ग टर्म लाभ की बात करें, परमेश्वर ने के वचन में लिखा है अविनाशी सजावट, वो है औरत का चरित्र, उसका स्वभाव, अपने पति को रिस्पेक्ट दिखाना, उसके शब्दों में को कोमलता, वो मिठास आ, होना बहुत जरूरी है। हम कई बार देखते हैं आ, सोशल मीडिया पर या टीवी पर ऐसे बहुत सारे मशहूर औरतें जो बहुत मशहूर हैं, हो सकता है उन्होंने बहुत अच्छा मेकअप किया हो, बहुत बहुत कीमती कपड़े पहने हो, लेकिन आप उनके जब शब्दों को सुनोगे आप हैरान हो जाओगे और आपको असली खूबसूरती दिखाई देगी और आपको पता लगेगा ये बाहरी जो है सिर्फ एक मुखौटा पहना हुआ है, लेकिन अंदर वो खूबसूरती नहीं है जो होनी चाहिए। तो इसलिए समस्या बाहरी मेकअप की नहीं है, लेकिन समस्या यह है कि अगर हम अंदर से वो सजावट नहीं है, हमारे अंदर वो रेवरेंस नहीं है, रिस्पेक्ट नहीं है एक दूसरे के प्रति, और औरत वो स्वभाव नहीं दिखा रही जो उसको दिखाना चाहिए, इसका मतलब है उसने अपने आप को अंदर से सजाकर नहीं रखा हुआ। तो यहां पर पहली बात है उसका चरित्र, उसका करेक्टर, उसका रिस्पेक्ट जो अपने हस्बैंड के प्रति था। और बाइबल में लिखा है इस कारण क्या होगा, एक अविश्वासी पति भी पत्नी की ओर खींचा चला आएगा। दूसरी बात हमने देखी कि कैसे सारा ने विश्वास किया और विश्वास करके वो प्राप्त किया। तीसरी बात जो हमने देखी, याद रखें, अब्राहम के साथ परमेश्वर ने उत्पत्ति की किताब बारहवें अध्याय में बात किया और परमेश्वर ने कहा अपने पिता के घर को, अपने देश को छोड़कर आ, वो उस जगह चले जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। और अब्राहम निकल पड़ा, सारा भी साथ रही, उसने रोका नहीं। बेशक अब्राहम ने सारा से शेयर किया था, परमेश्वर ने मुझे दर्शन दिया है, परमेश्वर ने कहा यहां से निकल पड़। सारा ने पूछा होगा तुम्हें पता है कहां जाना है? उसने कहा पता नहीं, लेकिन हमें विश्वास से ये जिंदगी जीना है और कदम बढ़ाना है और परमेश्वर की आज्ञा को मानना है। और देखो कैसे सारा तैयार हो गई अब्राहम के साथ जाने के लिए, और सफर आसान नहीं था। तो आ, एक एक अच्छे पत्नी कौन है? वो है जो पति के मकसद में उसकी सहायता करती है, चाहे उसके लिए दुख भी क्यों ना उठाना पड़े। जो परमेश्वर के कार्यों को करने के लिए पति का पूरा सौ फीसदी सारा के समान साथ देती है, चाहे उसके लिए तकलीफ ही क्यों ना उठाना पड़े। और सच में सारा को बहुत तकलीफ उठाना पड़ा। दो बार तो अब्राहम की जान बचाने के लिए उसने अपने आप को, अपनी इज्जत को उसने दांव पर लगा दिया अपने पति अब्राहम को बचाने के लिए। देख सकते हो आप सारा को कि कैसा उसका स्वभाव था, करेक्टर था, नेचर था। बेशक वो अब्राहम की कमजोरी थी, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन आप सारा का करेक्टर देखो यहां पर। इसीलिए बाइबल में जब चरित्र की बात आई तो सारा की बात की गई, कैसे वो अपने पति के अधीन रही, कैसे वो दर्शन को भी समझी और अपने पति का साथ देने को तैयार थी और उस सफर को निकल पड़ी।
जिसके लिए परमेश्वर ने उसको बुलाया था। यह नहीं है कि वो अपने पति को अपने पीछे चला रही है, लेकिन वो पति के साथ चल रही है उस मकसद को पूरा करने के लिए जिसके लिए परमेश्वर ने अब्राहम को बुलाया था। हम बाइबल में पढ़ते हैं कैसे हवा आदम के लिए एक बड़ी आशीष नहीं बन पाई, लेकिन सारा निश्चय ही अब्राहम के लिए एक बहुत बड़ी आशीष बनी। तो आपको भी एक ऐसी पत्नी बनना है, ऐसी स्त्री बनना है, ऐसी औरत बनना है जो पति का साथ दे उस मकसद में के लिए जो परमेश्वर ने पति को सौंपा हुआ है। हो सकता है पति को परमेश्वर ने नौकरी सौंपा हो, कारोबार सौंपा हो, सेवकाई सौंपा हो, आपको चट्टान की तरह साथ खड़े होना है। उत्पत्ति की किताब दूसरे अध्याय में ऐसे लिखा है कि मनुष्य का अकेला रहना अच्छा नहीं, पुरुष का अकेला रहना अच्छा नहीं, आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं। तो परमेश्वर ने कहा इसलिए मैं उसके लिए एक सहायक बनाऊंगा जो उसके साथ मेल खाए, मेल खाए। सो हम देखते हैं परमेश्वर ने कैसे आदम के लिए हवा को बनाया ताकि अब दोनों मिलकर परमेश्वर के उस मकसद को पूरा कर सके। लेकिन हम बाद में देखते हैं हवा भी भटक गई और हम देखते हैं कि कैसे आदम भी भटक गया और वो किया जो उनको नहीं करना था। लेकिन जब हम सारा की जिंदगी देखते हैं, सारा की जिंदगी देखते हैं, वो अंत तक उसने विश्वास में कायम रही और देखते हैं कैसे नब्बे साल की उम्र में गर्भ की मरी हुई दशा में विश्वास के द्वारा परमेश्वर की प्रतिज्ञा को प्राप्त किया और इसहाक का जन्म हुआ और वो कौमों की मां कहलाई। हालेलुया। सो हमारे अंदर ये स्वभाव, एक स्त्री के अंदर ये स्वभाव होना चाहिए परमेश्वर के वचन के मुताबिक। तो चरित्र, ह्यूमिलिटी, नम्रता, कोमलता, अधीनता, आज्ञाकारिता, अविनाशी सजावट है जिससे उसको सजा के रखना है। विश्वास एक औरत के जीवन में, एक पवित्र औरत के जीवन में आ, बहुत अहम है। तो हमने सारा के उदाहरण से देखा, फिर हमने यही विश्वास का उदाहरण मरियम के जीवन में देखते हैं जो यीशु की मां बनी। हम देखते हैं कैसे एक दिन स्वर्गदूत उसके सामने जाहिर होता है और वो कहता है परमेश्वर का अनुग्रह तुझ पर हुआ है। यानी कि वो इस लायक नहीं थी कि ये इतनी बड़ी कृपा उसके जीवन के ऊपर हो पाती, लेकिन ये परमेश्वर का अनुग्रह था। बिल्कुल वैसे ही जैसे परमेश्वर का अनुग्रह हमारी जिंदगियों के ऊपर भी हुआ। हम पापी गुनाहगार लोग थे, लेकिन परमेश्वर ने क्या किया, अपने पुत्र को भेज दिया। यीशु ने क्या किया, अपना लहू हमारे लिए बहाया, हमें बुलाया, हमें अंधकार में से निकाला और, और क्या किया, पवित्र आत्मा दिया। और आज परमेश्वर कहां बसते हैं, हमारे अंदर बसते हैं। उसी प्रकार से परमेश्वर मरियम के अंदर आकर बस गया, लेकिन सिर्फ हमारी तरह आत्मा के तौर पर नहीं, लेकिन शारीरिक तौर पर।
शारीरिक तौर पर, ताकि अब शारीरिक रूप लेकर वो मनुष्य के साथ बात कर सके। तो मरियम के ऊपर भी अनुग्रह हुआ, परमेश्वर उसके अंदर आए। हमारे ऊपर भी अनुग्रह हुआ, परमेश्वर हमारे अंदर आए। तो हम देखते हैं जब ये बात मरियम से बोली गई, उसने कहा ये कैसी बात है, क्योंकि मैं अभी कुंवारी हूं, यानी कि अभी उसका किसी भी पुरुष के साथ रिश्ता नहीं था। बेशक उसकी यूसुफ के साथ मंगनी हुई थी, लेकिन बाइबल में लिखा है जब तक यीशु का जन्म नहीं हुआ तब तक यूसुफ और मरियम आपस में शारीरिक रिश्ते में नहीं जुड़े। और फिर उसके बाद बाइबल में पढ़ते हैं उनके और भी बेटे बेटियां, और फिर उसके बाद हम बाइबल में पढ़ते हैं कि उनके और भी बेटे बेटियां हुए। तो यहां पर हम देखते हैं मरियम ने विश्वास किया एक असंभव बात पर। ये कोई छोटी बात नहीं थी। चलो एक औरत जो बांझ है, चलो नब्बे साल की है, वो भी देखो बड़ी असंभव दशा है, लेकिन यहां पर अब उससे भी असंभव दशा दिखती है। कैसे संभव है कि एक एक लड़की जो कुंवारी है वो गर्भवती हो सके, जिसको कभी किसी पुरुष ने नहीं छुआ, वो गर्भवती कैसे हो सकती है? और बाइबल में हम उसके बारे में पढ़ते हैं, जब स्वर्गदूत ने उससे बात किया, देख मैं प्रभु की दासी हूं, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। तब स्वर्गदूत उसके पास से चला गया। मुझे तेरे वचन के अनुसार हो, जैसा तुमने बोला वैसे ही हो। दूसरे शब्दों में उसने कहा आमीन। उसने विश्वास किया कि असंभव को असंभव करने वाला मेरा परमेश्वर है। तो उसने इस बात पर विश्वास कर लिया जो कि एक बहुत ही कठिन बात थी विश्वास करने के लिए। चलो लाल समुंदर परमेश्वर ने हवा चलाई, खुल गया। मिस्र देश के ऊपर आपदा आई, चलो मूसा की लाठी सांप में बदल गई और जो फिरौन के तांत्रिक थे उनकी लाठियां जो सांप में बदली उनको निगल गई। लेकिन यहां पर एक कुंवारी गर्भवती होने के बारे में लिखा है। याद रखें, सिर्फ मरियम ने विश्वास ही नहीं किया, उसने अपनी जिंदगी को भी रिस्क में डाल दिया। इतना ही नहीं, उसने यूसुफ के साथ अपनी मंगनी को भी रिस्क में डाल दिया। उन दिनों में मंगनी इतनी मजबूत थी कि अगर किसी की मंगनी हो जाती थी वो तोड़ने के लिए भी एक डिवोर्स देना पड़ता था। तो उसने अपनी मंगनी को रिस्क में डाल दिया। इतना ही नहीं, उसके करैक्टर पर सवाल उठाए जा सकते थे, कई बड़े बड़े सवाल लोग उस पर उठा सकते थे। वो उन सवालों के लिए भी तैयार हो गई। उसने कहा ठीक है परमेश्वर, अगर ये आपकी इच्छा है, होने दो, आपकी इच्छा मेरी जिंदगी में पूरी हो जाए। भले उसके लिए हो सकता है लोग मेरे चरित्र पर सवाल उठाएंगे, हो सकता है यूसुफ भी मुझे छोड़ दे, तलाक दे दे, हो सकता है और कई तरह की कठिनाइयां उठानी पड़े, लेकिन मैं तैयार हूं, होने दो, जैसा आपने कहा वैसा ही मेरे जीवन में हो जाए। तो उसने सिर्फ विश्वास ही नहीं किया, वो अपनी जिंदगी को उसने दांव पर लगा दिया किसी भी मुश्किल को उठाने के लिए, ताकि परमेश्वर का मकसद जो उसकी जिंदगी से है वो पूरा हो जाए। ये है स्त्री का स्वभाव।
यहां पर हम देखते हैं पवित्र स्त्रियों के बारे में, जिनके बारे में पवित्र शास्त्र बाइबल में लिखा है कि कैसे वो परमेश्वर का मकसद पूरा करने के लिए जिए, कैसे वो उस दर्शन को पूरा करने के लिए जी और कैसे वो अपने पति के अधीन रही, कैसे उन्होंने चरित्र दिखाया, कैसे अपने पति का रिस्पेक्ट किया, चाहे उसमें कमियां भी क्यों ना हो। अब्राहम में कमियां थी, बेशक उसमें भी कमियां थी। दो बार अपनी जान बचाने के लिए पत्नी को आगे कर दिया, लेकिन देखें, ध्यान दें, सारा ने उसको रिस्पेक्ट देना बंद नहीं किया, क्योंकि उसने अपने आप को अंदर से खूबसूरत बनाया हुआ था। बाहर से भी वो खूबसूरत थी, लेकिन उसकी अंदरूनी खूबसूरती उसके बाहरी खूबसूरती से कई गुना ज्यादा खूबसूरत थी। याद रखें, एक शादी को एक औरत की बाहरी खूबसूरती नहीं, उसकी अंदरूनी खूबसूरती बनाए रख सकती है। बहुत सारे लोग बहुत खूबसूरत लड़कियों के साथ शादी करते हैं और कई बार लड़के भी बहुत देखने में हैंडसम होते हैं, और फिर हम पढ़ते हैं एक दो साल के बाद उनका तलाक हो जाता है। क्यों? क्योंकि बाहरी खूबसूरती देखकर शादी किया, लेकिन जब इकट्ठे रहना शुरू किया तो मालूम पड़ा कि अंदर बिल्कुल भी खूबसूरती नहीं है और इसीलिए तलाक हो गया। तो याद रखें, अंदरूनी खूबसूरती बहुत महत्वपूर्ण है। एक औरत के जीवन में विश्वास होना बहुत महत्वपूर्ण है, आज्ञाकारिता बहुत महत्वपूर्ण है, रिस्पेक्ट शो करना बहुत महत्वपूर्ण है। और ये सब जो बातें मैंने अभी आपके साथ इस चौथे भाग की शिक्षा में की, फैमिली सीरीज में, ये सब बातें आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप इन बातों को अपने जीवन में ले लोगी, बहुतायत से फलवंत होगी, आशीषित होगी, और आप ही नहीं, आपका घराना ही नहीं, आपके इस विश्वास और चरित्र के कारण आने वाली पीढ़ियां भी आशीष पाएंगी। प्रभु आपको आशीष दे। आए हम प्रार्थना करें। पिता, हम धन्यवाद करते हैं इस समय के लिए। आपके लोग जिन्होंने ये वचन सुना है, मेरी प्रार्थना है यीशु मसीह के नाम से आप इनको छुएं, खासकर बहनों को छुएं जिन्होंने आज वचन सुना है। आपका अनुग्रह इनके लिए काफी है। अगर कुंवारी गर्भवती हो सकती है तो आपका अनुग्रह इनकी जिंदगियों में है, ताकि जो बातें आज इन्होंने सुनी है इसको मानकर इस पर चलने की शक्ति भी आप इनको दोगे। आपका धन्यवाद यीशु मसीह के नाम में, आमीन।